नमस्कार शिक्षक मेदरों तथा वाला बाड़कों दोरण छती आटनी शिक्षक आउरुतीमा आवता सारेरिक शिक्षर ना थोड़ा आसनोनो अभ्यास आपणे आगाणना कार्यक्रम मा जोयेलू बाकीना आसनो अने बाकीनो अभ्यास आजे आपणे जोयसु। हवे आपणे गो मुखासन करीसु। गो एटले गाई अने मुख एटले मो। आ आसनमा गाईना मुख जेवी स्थिती बनती ओवाथी तेने गो मुखासन केवामा आवे छे। गो मुखासन माटे सव प्रथम डाबो पगवाडीने बाजु ममुकू। त्यार बाद तेना ओपर जम्णो पगवाडीने राखो। ध्यान रहे बनने धीचन एक बिजानी एक साथे रेवा जोये। हवे, दीरे दीरे डाबा हातने पाचण लेजाओ। डाबो हात कोणी माथी वाडी उपरनी तरफ लाओ। त्यार बाद जम्णो हात उपर करी कोणी माथी वाडी पीठ पाचण लेजाओ। बनने हातनी आंगडियो एक बिजा साथे जोडू। उपरनो हात मस्तकनी पाचण रहे एक खास ध्यान राखू। जाडा मानसने आ आसन करवामा मुस्केली पड़े छे। परन्तु सतत अभ्यास्थी आ आसन बराबर थाई सके छे। सरू आतना अठवाडियामा चार के पांच वखत करू। पची दिमे दिमे तेनो क्रम वधार्तु जवू। वधारेमा वधारे पंदर मेनिट सुन्दी आ आसन करी सकाई छे। दिरे दिरे मूल स्थितिमा परताओ। हात अने पग बन्ने मूल स्थितिमा लाओ। गोमुखासनना अभियास्ती बगलमा थती गांठ मटे छे। पगना वामा रहत पापे छे। कबजियात मंदागनी आरुची पीठनो दुखावो दूर थाई छे। पस्टिम मोतनासन जोईये। आ आसनने उग्रासन पन केवामा आवे छे। भगवान सीव ने उग्रना नामे थी पन उडखवामा आवे छे। तेथी आ आसनने उग्रासन केवामा आवे छे। पस्टिम मोतनासन माटे जमीन उपर बेसो बन्ने पगने आगण सिधा लामबा करू। हवे स्वास भरता भरता बन्ने हाथने उपरनी तरफ लेज़। त्यार बाद स्वास छोड़ता छोड़ता दीरे दीरे नीचेनी तरफ मस्तक डीचन पासे लाव। बन्ने हाथी पगना अंगुठा पकड़। कोणी जमीन साथे लगावनों प्रहत्न करू। आसरे 5 सेकेंड सुन्दी आ आसनमा टकी रव। दीरे दीरे आ आसनने 3 सेकेंड सुन्दी टकावनों प्रहत्न करू। हवे दीरे दीरे स्वास भरता भरता बन्ने हाथने उपरनी तरफ लाव। हाथ मोळ स्थितीमा परत लाव। पस्टिम मोताना सन्ना अभ्यास्ती जटरागनी प्रदिप्त थाई छे। पेट परनी वधारानी चर्वी दूर थाई छे। सरीर सुडोड अने घाटिदू बने छे। मगजिनी नाडियो पर प्रभाव पडे छे। जेथी मांसिक संतुलन टकावी राखवामा मदत रुप थाई छे। हवे आपणे बुजंगासन करीशू। आ असननी अंतिम स्थितीमा सापनी फेण जेव आकार बनतो होवासी। तेने बुजंगासन केवामा आवे छे। पुजंगासन माटे पेट पर उंधा सुई जाओ। इटलेके मो नीचे राखिने उल्टा सुई जाओ। सरीरना बदासनायोंने डीला करीदो। हथेडियो खबा अने कोणीनी वर्चेनी जग्याये जमीन उपर मुको। हवे स्वास भरता-भरता, मस्तक, खबा अने छाती ने भूमी पर्थी नाभी सुन्धी उपर उठाओ। पगनी आंगळियो जमीनने स्परसे ते प्रमाने पाछल खेंचायली राखो। आमक करवा थी, पीठ अने खबानी वज्चेनास नाईवोने सारी रिते खेंचान मनसे। पेट उपरनू दबान पन ठिक-ठिक प्रमानमा वदेलू लाख से। छथी 8 सेकेंड सुन्धी स्वास रोकी आ स्थितीमा रहो। त्यार बाद दिरे-दिरे स्वास छोडता-छोडता माथू तेनी मूर स्थितीमा लावो। पुजंगासनना अभियास्थी कबजियात दूर थाई छे, सरीर सुडोड बने छे, अने पीठनो दुखावो मटे छे। हवे आपणे गरुडासन करीचू। आ आसनमा गरुड नामना पक्सी जेवो आकार बनतो हो आती, तेने गरुडासन केवामा आवे छे। गरुडासन माटे सीधा उभा रहू। जमणो पग जमीन उपर सीधो रेवादो, अने डाबो पग उँचो करी जमणा पगने फर्तो वीटो। पगने एवी रिते मेटो कि जाने वेल जाडना थणने फर्तो आटो लगावीने चोटी रहे छे। हवे हाथने पण एवी जरिते आटो लगाव। हथेडियो एक विजाने अडकवी जोईये। आंगडियो गरुडनी चांच जेवी बनावो। हाथने मोनी बराबर सामे राखो। सामानिय स्वसनमा आ स्थितीमा टकी रह। आट्थी 10 सेकेंड सुन्दी आ स्थिती जाडवी राखो। त्यार बाद मूर्ण श्थितीमा तीरेदीरे परताओ। हवे हाथ अने पग नी स्थिती फेर्वी ने पण आ आसन करवू गरुडासनना अब्यास्थी लंबाई वदे चे, हाथ पग नो वा मटे चे, थापा अने पिंडी नो दुखाव मटे चे, पग ससक्त अने मजबूत बने चे त्रिकोणासन त्रिकोणासन माटे बन्ने पग छूटा राखी ने आराम थी उबार रहू हवे स्वास भरता भरता बन्ने हाथ जेते दिसामा खभाने समांतर उचा उठावू जम्ना पगना पंजाने सीधो करो स्वास ने दीरे दीरे बहार छोडता छोडता कमर ने जम्नी बाजु जुकाओ जुक्या बाद जम्ना हाथ ने जम्ना पगनी पाचल गूटी पासे लगाओ गुटन सीधा राखी ने डाबा हाथ ने आकास तरप सीधो करी जम्णा हाथ नी रेखामा राखो माथु उपर्री तरप फेर्वी नजर डाबा हाथ नी आंगडियो उपर लगाओ त्यार बाद स्वास भरता भरता मूड स्तितीमा पाचा आओ आ मुजब डाबी बाजु पन करवू त्रिकोना स्तंथी कटी प्रदेश सुडोड बने चे फेपसानी कार्यक्षम तावदे चे कटी भागु पर खेचाण अने दबाण आवाथी मोटु आतडु प्रभाविट थाई चे अने मडा अवरोध दूर थाई चे के यॅरूग चेपसानी कार्यक्षम